कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए
drchandreshwave basic and advance trading classes का।
को और करें अपने सपना साकार। Download the app now.
कैसे है दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश ठाकुर और आप देख रहे हैं हमारी अपनी यूट्यूब चैनल drchandreshwave। तो आज अपना जो है तीसरा वीडियो है इस वीडियो सीरीज का, और आज अपना तारीख हुआ थर्ड ऑफ अप्रैल 2024। और आज का जो दिन था वैसे तो अच्छा ही था, बहुत बढ़िया था। अगर ट्रेडिंग जर्नल के हिसाब से बोलूँ तो फाइनली अपना जो पेशेंस था मार्च महीने में हमें जो बहुत सारा पोर्टफोलियो अपना डाउन आया, बहुत सारी चीज़ें हमें जो है हमने ऑब्जर्व की, उन पेशेंस का कहीं ना कहीं हमें जो है अभी रिवॉर्ड मिलना मिलना जो है चालू हुआ है। और जितना भी हमने पेन झेला था ऑलमोस्ट उन पेन की अभी हमें कीमतें जो है मार्केट ने अदा करना चालू कर दी है दोस्तों, ठीक है। तो आ, सबसे पहले हम आज का प्रॉफिट देख लेंगे, उसके बाद में एक एक चार्ट को देख लेंगे और उसके बाद में जो है निफ्टी का भी जो है डिस्कशन कर लेंगे, ठीक है। तो वीडियो पे जाए उससे पहले हर रोज की तरह मैं आपसे बताना चाहूंगा कि हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन आइकन है उसको ऑन कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिए ताकि आ, वो भी जो है सीख पाए इस तरीके का जो है ट्रेडिंग का नॉलेज, ठीक है। तो ये एक्चुअली में मैं एज अ ट्रेडिंग जर्नल ही बना रहा हूँ सारे वीडियो को, जिससे कि इसको मुझे लिखना ना पड़े। इन फ्यूचर अगर मुझे कुछ आ, आ, सीखना है या मुझे कुछ देखना है तो अपने ही वीडियो में से, जैसे मैं पहले 2023 में जो है ट्रेडिंग डायरी रखता था, डायरी में लिखता था मेरी फीलिंग, और यहाँ पर जो है मैंने अभी चालू किया है कि उन्हीं चीज़ों को मैं जो है एक छोटा सा वीडियो बनाकर डाल दूंगा, आप लोगों को भी सीखने को मिलेगा और मैं भी इन फ्यूचर जो है उसको रेफर कर पाऊंगा। तो आज का दिन वैसे बहुत अच्छा था, मार्केट जो है अप्रॉक्स अप्रॉक्स दोपहर दो बजे तक जो है दो बजे तक अच्छा चल रहा था, सब कुछ सही था। प्रॉफिट अपना जो था यहाँ पर दोस्तों, मैं अगर डे का पी एन एल है, मैं ये मेरा आज का जो है आठ हजार सात सौ चालीस रुपए के आसपास का जो पी एन एल है, तो इसको मैं जो है अपने जो है मंथली वाले उसमें ऐड करना चाहूंगा आठ हजार सात सौ चालीस का, आठ हजार सात सौ उनचालीस का, ठीक है। तो यहां पर अपना तीन दिनों का प्रॉफिट मिलाकर fifty eight thousand one hundred and seventy के आसपास हो चुका है, ठीक है। पहली बात। दूसरी बात, अभी से हम ये लीडिंग में चल रहे हैं तो आने वाले वक्त में अगर जो है बहुत हेल्प होगी अगर मार्केट करेक्ट भी होता है तो। ये वाला महीना हमने पहले से ही जो है, मान लो पहली दो गेंदों में ही, पहली दो तारीखों में ही हमने सिक्स लगा दिया है, तो बाकी के जो दिनों में अगर कुछ भी वॉलेटाइल होता है तो हमें जो है थोड़ा सा हेल्प मिलेगा, ठीक है। इसको मैं ट्रेडिंग डिटेल के अंदर भी डालना चाहूंगा, फिफ्टी एट थाउजेंड वाला जो ये फिगर है अपना नीचे वाला fifty eight thousand one hundred and seventeen, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डाल दूँ fifty eight thousand one hundred and seventy, okay, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ग्राफ में अच्छा खासा जो है अपने को, क्योंकि अपना मार्च महीने में जो था छह हजार रुपये का माइनस में हमने क्लोजिंग दिया था ये वाला, ठीक है। आज के दिन में जो है बहुत अच्छा चला है। अभी देख लेते हैं स्टॉक स्पेसिफिक। तो आज का मैं अगर उसको मैं बोलता हूँ आज का गुलाब या आज का अच्छा चलने वाला स्टॉक, तो वो अपना है G power India limited. Without fundamental, without इतना कुछ इसमें जो है रिकमेंड, अगर मैं मानूं तो इसके सिर्फ और सिर्फ मेरा टेक्निकल नॉलेज था, उसके ऊपर ही मैंने इसके ऊपर बेट खेला था और ये 78% का मेरा प्रॉफिट जो है आज तक इसका हुआ है। आज फिर से इसने 9 से 10% तक का जो है मूवमेंट ऊपर की साइड में दिया है और मेरा पोर्टफोलियो है वो 1.33, ठीक है, 1.33% का आज का इसमें गेन है। तो 1% से ऊपर अच्छा ही माना जाता है, ठीक है। डेली का हम फ्यूचर ऑप्शन भी करते हैं तो उसमें भी जो है 1% का ही टारगेट लेकर चलते हैं। तो ये तो हम सेफ बैट खेल रहे हैं और फिर भी 1% कमा रहे हैं, तो सही है। और ओवरऑल आज जो है 2 लाख के ऊपर अपना प्रॉफिट चला गया है, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट इसमें 43% के आसपास का जो है गेन हुआ है। बहुत ही जल्द अगर इस महीने में 7-8 दिन ऐसे और निकल जाए तो अपना जो है 50% का पोर्टफोलियो का जो टारगेट है वो अचीव हो जाएगा इस तकरीबन तकरीबन जो 1.5 साल के अंदर का। जी पावर में 9% चला है, चार्ट उसका देख लेते हैं एक बार जी पावर का, और वहां से हम शुरुआत करते हैं क्योंकि वो सबसे अच्छा चलने वाला स्टॉक है। जी पावर ने दोस्तों हमें यहां पर लग रहा था कि जी पावर जो है ये फिफ्थ नंबर बना रहा है और उसके बाद में यहाँ ए बी सी डेवलप करेगा, बट इसने हमको Elliottwave वाले जो है ये कॉम्प्लेक्स करेक्शन में मोस्ट ऑफ सारे के सारे लोग हैं वो गलत साबित हुए। सबको लग रहा था कि कहीं ना कहीं जो है Elliottwave के हिसाब से यहाँ पर एक डीप आ सकता है, बट इसने फोर्थ नंबर का वेव डेली टाइम फ्रेम में क्रिएट किया और यहाँ पर फोर्थ नंबर में ए बी और सी डेवलप किया। उसके बाद में ऊपर की साइड में यहाँ पर एकदम झटके से ब्रेकआउट दे दिया। अभी दोस्तों ये चलेगा, ठीक है। अभी ये जो है मिनिमम अगर गिनूं मैं तो यहाँ पर जो एक नंबर का वेव का जो लेंथ है इसके हिसाब से ये 100 रुपए का लेंथ था, तो यहां से अगर मैं गिनूं तो ऊपर की साइड में 100 रुपए, आज 30 रुपए ऑलमोस्ट चल चुका है, तो ये ऑलरेडी 108 रुपए तो चल चुका है, ठीक है। तो अभी ये चलेगा, अभी फ्रेश इसमें ब्रेकआउट आया है, आने वाले वक्त में ये और भी ऊपर जा सकता है। Zero to be trend line अभी अपना जो बहुत नीचे और आ चुका है, मैं अगर zero to be trend line इसमें डालना चाहूँ तो यहाँ पर ये जो है ये मैं मानूंगा 2 नंबर, ठीक है। ये कॉम्प्लेक्स करेक्शन है और ये zero to be trend line होगा। जब भी इसको ब्रेक करेगा तब जाकर इसका डेली टाइम फ्रेम का एबीसी डेवलप होगा। और वीकली टाइम फ्रेम में यहां पर दोस्तों अभी इसका कंसोलिडेशन पीरियड बाकी है। अगर मैं अगर बात करूं बड़ी करेक्शन से घूम रहा है तो हो सकता है ये कंसोलिडेशन ना भी करे, यहां पर एक बार टच करके चला जाए, बट करे तो भी ये ऐसा ऐसा काम यहां पर हो सकता है अभी भी।
ठीक है, जी पावर इंडिया लिमिटेड, इसके अंदर हमारा ये पूरा बात हुआ। मेरा एंट्री था बहुत नीचे के जोन में था, अभी 70 से 80 परसेंट तक का मेरा प्रॉफिट इसमें दिख रहा है। ठीक है, आ, उसके बाद में दूसरा चलने वाला स्टॉक था अपना एबी कैपिटल। एबी कैपिटल हर बार मैं बताऊं 204, यहां पर दोस्तों 50 परसेंट का मूवमेंट 170 रुपए के आसपास से इसके अंदर आना था। ठीक है, कैसे आना था 50 परसेंट क्यों मैं बोल रहा हूं, अगर सीखना चाहते हैं दोस्तों आप तो हमारे कोर्स को ज्वाइन कीजिए। पच्चीस सौ रुपए का ये कोर्स है हमारा और एडवांस वन का ये कोर्स है, बहुत अच्छा कोर्स है, आपको बहुत कुछ इसके अंदर सीखने को मिलेगा, जानने को मिलेगा और सोचने समझने का आपको मौका मिलेगा कि एग्जैक्टली मार्केट काम कैसे करता है और इसमें पैसे बनते कैसे है। ठीक है, तो इसने देखिए ये कंसोलिडेशन पीरियड इसने यहां पर निकाला, ये कंसोलिडेशन पीरियड निकालने के बाद अभी अभी जस्ट इसका ब्रेकआउट आया है। तो यहां से 30 परसेंट तो वैसे भी ये चलेगा, दो सौ रुपये से 30 परसेंट आप गिन लीजिए तो साठ रुपये इसके बनते हैं ऊपर की साइड में यहां पर। तो 250 से 260 का टारगेट एबी कैपिटल में बहुत ही जल्द आता हुआ हमें नजर में आएगा आने वाले दो से तीन महीने के अंदर। ठीक है, अगर हमें 30 परसेंट तक का प्रॉफिट इसमें दो से तीन महीने में मिलता है तो बहुत अच्छा माना जाएगा। और बड़ी टाइम फ्रेम का ये ऊपर चला जाता है, यहाँ पर बड़ी टाइम फ्रेम के ऊपर ये जो इसका कीमत है 250 की, तो दोस्तों ये जोमेटो की तरह रिएक्ट करने लगेगा उसके बाद में। ठीक है, बहुत अच्छा स्टॉक है एबी कैपिटल, फंडामेंटल सब सही है, सब कुछ इसमें कुछ गलत नहीं है। ठीक है, और ये जो यहाँ पर ये फोर्थ नहीं है, ये जो है थर्ड नंबर ही अंडर डेवलप है, ये अभी जो है थर्ड नंबर है वो ही डेवलप मोड, डेवलपिंग मोड में है। ठीक है, हो गया एबी कैपिटल के बारे में अपना बात। उसके बारे में थर्ड नंबर पे जो चलने वाला स्टॉक था वो आज अपना विप्रो है। ठीक है, उसने तीन सौ छब्बीस रुपये हमें कमा कर दिए हैं। तो इसके अंदर कुछ ऐसा कुछ था नहीं ज़्यादा ज़्यादा डिस्कस करने के लिए। ठीक है, जी पावर इंडिया लिमिटेड में न्यूज़ की अगर हम बात करें तो उसमें कुछ ऑर्डर बीट वाला ही चल रहा है अभी कल वाला। इसमें बोला था आने वाले क्वार्टर में अच्छा रिजल्ट आएगा एबी कैपिटल में। विप्रो में आईटी सेक्टर जो है, एक जो स्पाइक ऊपर की साइड में आया था तीस तीस परसेंट तक आईटी के सेक्टर ऊपर चला था विप्रो वाला, तो उसके बाद में एक करेक्शन था, ये हेल्दी करेक्शन था विप्रो का, ठीक है, जो कि खत्म होने के कगार पर है। और यहां से विप्रो ऊपर की साइड में वापस से, अगर मैं बात करूं दोस्तों, वापस से अगर ये बात मैं दोहराऊं तो एक मिनट जरा मुझे, हाँ यहाँ पर, यहाँ से वापस से ऊपर साढ़े पाँच सौ के जोन में जाने के लिए विप्रो तैयार हो रहा है। ठीक है, तो इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं था। सेल में कुछ अच्छा था, पाँच परसेंट तक का प्रॉफिट मुझे दिख रहा था सेल के अंदर। फोर्थ नंबर का जो अपना स्टॉक है सेल, तो पाँच परसेंट दिख रहा था, बट उसके बाद में फिर मैंने साढ़े तीन बजे देखा तो ये थोड़ा सा नीचे आ गया है। तो देखेंगे अभी इसको, क्योंकि यहाँ पर ये इसने जो है अपना एक कंसोलिडेशन पीरियड निकाला है अच्छा खासा। तो आने वाले वक्त में यहाँ से मैं नब्बे रुपये से गिनूं तो नब्बे यानी नब्बे से भी अगर मैं ऊपर की साइड में इसका कैलकुलेशन लगाऊं, अस्सी से गिनता हूं, ठीक है, अस्सी से लगाऊं तो 160, 170 और उसके ऊपर यानी दो सौ रुपये तक का टारगेट यहाँ पर सेल के अंदर मिनिमम ऊपर की साइड में निकलेगा। दो सौ रुपये तक जो है सेल ऊपर की साइड में जाता हुआ नजर आएगा। वो आफ्टर इलेक्शन हो या बिफोर इलेक्शन हो, इलेक्शन के रिजल्ट के बाद में जब पीएसयू स्टॉक चलेंगे तब हो, बट ये चलने वाला जरूर है सेल, ठीक है। बट आज जो कि थोड़ी मोटी गिरावट हमें देखने को मिली, सही है, कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है, इतना कुछ हमें वो नहीं है। ये जो था उसका फोर्थ नंबर यहाँ पर खत्म हुआ, ये कॉम्प्लेक्स करेक्शन है, ठीक है। ये जो है ये फोर्थ नंबर यहाँ पर इसने कंप्लीट किया है और वापस ऊपर की साइड में चलना चालू भी इसने कर दिया है, ठीक है। ये फिफ्थ नंबर यहाँ से स्टार्ट हुआ है, ये जो दिखा रहा है ये गलत दिखा रहा है, ये फिफ्थ नंबर यहाँ से स्टार्ट हुआ है। आ, उसके बाद में दोस्तों भेल, तो भेल में भी देखिए थोड़ा सा दो दिनों से नर्वस थोड़ा कम चल रहा है, सही है, कोई बात नहीं है, दूसरे चल रहे हैं तब तक इसको आराम करने दीजिए। जब दूसरों का काम खत्म होगा, और मैं तो चाहूंगा कि यहाँ पर ए बी और सी कंप्लीट कर ले और उसके बाद में वापस ऊपर की साइड में चले तो बहुत अच्छा होगा। तो यहाँ पर हो सकता है अगर ये धीमापन जिस तरह से दिखा रहा है कि ये जो है एक करेक्टिव राइज है और भेल आने वाले वक्त में वापस से दो सौ रुपए के जोन में अगर आता है तो मस्ट बाइंग होगा ये, ठीक है। 220 से नीचे आता है तो जरूर इसको खरीदना है बिना चूके। सी वे फेलियर भी होता है तो भी इसको खरीदना है। तो इसमें न्यूज़ व्यूज़ का कुछ इतना कुछ है नहीं अभी, ठीक है। उसके बाद में लास्ट में हम देखेंगे जोमेटो। तो जोमेटो तो मैंने जैसा आपको बताया अच्छा खासा चला है और इसमें अच्छा खासा प्रॉफिट भी है अपना। तो ये नीचे आता है, करेक्शन करता है, वक्त बिताता है, तो हमें कुछ ज़्यादा दिक्कत नहीं है, ठीक है। हम झेल सकते हैं इसको क्योंकि प्रॉफिट में है, जहां पर भी कटेगा प्रॉफिट में ही कटेगा, ठीक है। तो इसको अपना काम जो करना है कर लेने दीजिए, जो कुछ भी उसको करेक्शन करना है आ, उसका उसको ख़त्म कर लेने दीजिए। यहाँ पर ये अपना जो है स्टॉप लॉस वाला पॉइंट है 175 के आसपास का, ठीक है। मैं वैसे काटने वाला नहीं हूं, बट अगर यहाँ पर आपने इस जोन में फ्रेश एंट्री ली है, ये वाले जोन में किसी ने फ्रेश एंट्री ली है, तो एक बार के लिए यहाँ पर निकल जाना चाहिए, नीचे जाकर फिर वापस आएगा, फिर यहाँ पर एंट्री उनको लेना चाहिए, या तो यहाँ पर एंट्री लेना चाहिए।
ठीक है, तो हो गया जोमेटो का बाद। निफ्टी को एक बार देख लेते, निफ्टी में क्या एग्जैक्टली काम हुआ है। तो निफ्टी वैसा ही हो रहा है जैसा हमारा बात हुआ था कि बाईस पाँच सौ के आसपास वो इतनी जल्दी जो है निकल नहीं पा रहा है ऊपर की साइड में, और कहीं ना कहीं जो है नर्वसनेस दिख रहा है उसके अंदर। तो अगर ये नीचे आता है तो फिर से मैं बता दूं दोस्तों, ये, ये वाले पॉइंट तक भी नीचे आ सकता है, इक्कीस सात सौ, इक्कीस आठ सौ तक। ठीक है, तो इसको देखेंगे धीरे धीरे जो कुछ भी काम होता है उसके अंदर आने वाले वक्त में निफ्टी में। बट जब तक ये पॉइंट ब्रेक ना हो तब तक लॉन्ग की पोजीशन मत रखिए। शॉर्ट है तो ये पॉइंट ब्रेक होने तक वेट कीजिए। सारा मेक इन ब्रेक सारा ये वाले पॉइंट में है बाईस हजार पाँच सौ चालीस के आसपास। ठीक है, तो इसमें यही था आज के दिन में बात करने के लिए। बाकी वैसे भी सही है, अगर ऑलरेडी मैंने सत्रह अठारह हज़ार तो मुझे दिख रहा था सुबह, मैंने सोचा आज फिर से बीस का एक तीसरा अच्छा दिन हो जाए शुरुआत में, ये तीसरा सिक्स अगर आ जाए तो यहाँ पर अपना तीसरा सिक्स हो जाएगा। ठीक है, और हमें जो है अच्छा खासा फायदा देखने को मिलेगा। बट सही है, सात आठ हज़ार भी सही है, इतना कुछ बुरा भी नहीं है। ठीक है, पाँच के ऊपर अगर जितना भी मिलता है तो वो सही माना जाएगा। तो यहीं पर वीडियो को मैं खत्म करता हूँ दोस्तों, और कुछ ज़्यादा तो डिस्कस करने के लिए नहीं है। अगर आप कुछ चाहते हैं एडवांस या एक्स्ट्रा चीज़ जानने के लिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, तो वहाँ पर मैं जो है उस चीज़ के बारे में भी जो डिस्कशन आपके साथ में कर लूँगा। ठीक है, तो वीडियो को ख़त्म करता हूँ। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।